अगर आप एक option buyer तो काफी option buyers को confusion होते कि हमें कौन सा सही strike option buying के लिए लेना चाहिए हमें ATM में trade करना चाहिए, ATM में trade करना चाहिए, INDAMONEY में trade करना चाहिए, किस तरीके से कौन से strike में trade करना चाहिए तो उसके लिए छोटी-छोटी चीज़े हैं मैं आपको वह समझाना चाहूँगा, पहले भी मैंने एक video डाला है, अगर आपने वह video नहीं देखा तो उपर आई button में जाके देश करते हैं, अभी यह थोड़ा detailed video है, उसी चीज़ के उपर, strike selection के उपर, मान के चली आप एक scalper है ठीक है, आप एक scalper है, basically scalper कौन होता है, जैसे कि जो अपने time trade में थोड़ा time के लिए रहता है, जाने कि अब यह बोल सोकते है कि 30 second, 1 minute, जाता से 1,5 minute, ठीक है, तो scalper category में आता है, तो scalper basically क्या करते है, बड़ी quantity में trade करते है, जैसे कि 20 lot ले लिए जा 50 lot ले लिए ठीक है, त तो वो लोग क्या prefer करते है, basically वो लोग ATM में भी trade करते है, कुछ लोग ATM में भी trade करते है, कुछ लोग ATM में भी trade करते है, डिपेंड करता है कि आपका किस तरीक है, आपका mindset है, लेकिन अगर आप एक scalper है, आपको पता है कि जिस trade में आप enter करने वाले, उसमें आपको short short moment मिलने वाला और आपको पता है कि मेरे को इस ट्रेड में शौर शौर मुझे 10 या 12 या 15 पॉंट मिल जाएंगे तो आप ATM में भी टेट कर सकते हैं ठीक है लेकिन यह चीज आप देखिए इसमें आपको पता होना चाहिए कि शौर शौर मोमेंट आने वाल तब ही यह चीज आप कर सकते लेकिन मैं आपको यह करूँगा ओटिम से जदा आप ATM पे रिलाइ करिए ठीक है तो इस टाइम प्रीमियम आपका कैसा हो सकता है कई बार आपका अगर फ्राइडे की दिन बात करें तो ATM में साथे 300 का प्रीमियम हो सकता है ठीक है डिपेंडिंग पॉन जैसे जैसे अगर कुछ लोग जैसे होते कि उन लोगों पता है कि आज मार्किट में शॉर्ट कवरिंग होने वाला है जा कोई बड़ा मुपमेंट आने वाला कोई बड़ा रैली कैप्शे करते तो मैं अक्सर बे आपका अपना बता हो तो मैं बैसिकली ATM में भी टेट करता हूं उसके लिए चैनप रैलिदिवमें वाला का सिर्ट का में ब्रहल गया है तो ऑस तरीके से अगर ट्रेंड राइट करें तो आप इस तरीके प्रीमियम आप में ऐसा सेलेक्शन करता हूँ ठीक है देन उसके बाद तीसरा जो आता है काइंड ओफ जैसे थोड़ा साइडवेज मार्केट जैसे मान चली कल ट्रेंडिंग था मार्केट सब्सक्राइब करी आपका आज 30 तारीक कल 29 तारीक आपका मार्केट ट्रेंडि था ठीक है आपको पता है कि शायद आज मार्केट कल मार्केट ट्रेंडिंग था लेकिन आज मार्केट में मेरेको बूवमेंट कम मिल सकती है मतलिंग मार्केट साइडवेज होने के चांसे जादा है ठीक है तो उस केज में पर पोस्ट करें जैसे अपना बैंक निफ्टी में 45,000 पर चल रहा है ठीक है यह हमारा ATM है ठीक है तो मैं करूंगा इस से तीन इंदा मनी जाओंगा ठीक है तीन इंदा मनी में क्या हुआ पहला क्या हुआ आपका 44,900 ठीक है 44,800 और 44,700 तो मैं किस में जाओंगा तीन इंदा मनी जाने कि इस स्ट्राइक से इस स्ट्राइक में ट्रेट करना पसंद करूंगा क्योंकि कहीं न कहीं अगर DK होगा तो मेरा कम DK होगा तो मेरा कम DK होगा तो इसलिए मैं in the money में prefer करूँगा तो आप यहां पर लिखते तो मैं 3 strike in the money ठीक है, condition मैंने बता दें मान के चली है आपको लगता है कि आज market थोड़ा sideways हो सकता है लेकिन हां बीच में आपको थोड़े एक दो trade मिल सकते हैं मिलने की chances है प्रोबबिल्ट है तो आप इस तरीके के strike selection ले सकते हैं चौता condition है कुछ लोग जैसे expiry में trade करना पसंद करते हैं जहनी कि hero zero बोलेजिया ठीक है so hero zero kind में हमेशा जो मेरा recommendation रहता है कि आप हमेशा जो प्रीमिम अगर बैंक निफ्टी में trade कर रहें आप 30-40 रुपे वाला प्रीमिम में trade करें ठीक है बैंक निफ्टी की बात कर रहा हूं मैं यहां पर बैं लिख देता हूं से में अगर मानक चले यही चीज आप निफ्टी में trade करें तो उस तेम प्रीमिम के तो आप हार्ली 15-12-15 जा फिर मेक्स टूमेक्स 20 रुपे भी जा सकते हैं तो यह भी आपका एक काइंड़ ओटियम हुआ तो यह निफ्टी को ठीक है तो मैं यही कहूंगा कि 20 रुपे भी जाने कि आप राउंड फिगर लेगे चली 15 रुपे का प्रीमिम निफ्टी में अगर ट्रेट करना है तो ही रिजर तो इस काइंड प्रीमिम लिए डिरेक्शन कोई भी हो सकता है पुट भी हो सकता है तो पुट का आप 15 रुपे का आपको आपको आज बताता हूं मैंने आज एक आपको वह चीज दिखाता हूं तो यह देख लीजिए मैंने इसमें बिसिकली 44,400 में लिया तो यह उस टाइम पे एटियम था तो देखिए मेरा पहले मैंने इसमें लिया था चालीस रुपे में लॉस बुक किया ठीक है दैन आप देखिए मैंने फिर दुबार जब यह मुझे लगा कि इसमें मॉम्मेंट तो मैंने 50 रुपे में बाई किया और मैंने 60 रुपे में काटा और फिर उसको फिर लिया तो आपको ज्यादा दुख नहीं होगा ठीक है तो अगर यहां पे एटिम लेते हैं जाओ लेते हैं जैसी यह स्पाइक आया क्योंकि इस टाइम में प्रीम डीके बहुत फास्ट होत तो आप 30-40 रुपे बाला प्रीम पकड़ी है और निफ्टी में आप 15 या 12 रुपे बाले प्रीम पकड़े इस तरीके से आप मल्टिपल स्ट्राइक सेलेक्शन कर सकते हैं तो इस तरीके साब प्लैन कर सकते हैं कि आपका ट्रेडिंग किस टाइप के है तो यह चीज मैंने स सारी डिटेल में बता दें तो यह चीज आपको अक्सार हेल्प करेंगी डेली रुटीन ट्रेडिंग में उमीद करता हूं यह वीडियो चलागा अच्छा लग तो लाइक करें शेर करें धन्यवान नमस्का शुक्रिया मिलत एकली वीडियो में